हेलो दोस्तों, आज बात करेंगे एक बहुत ही अहम विषय Creche के बारे में। तो दोस्तों, Factory Act 1948 के सेक्शन 48 के अंतर्गत Creche मैंडेटरी है, जहां पे 30 से ज़्यादा महिलाएं किसी factory में जिसमें काम करती है। तो क्या-क्या रिक्वायरमेंट है creches की, क्या-क्या इसके लीगल कंप्लायंसेज है, आइए जानते हैं। तो सबसे पहले तो हमें क्या चाहिए, हमें चाहिए एक क्लीन रूम, जो एक नीट एंड क्लीन एरिया हो, एक सैनिटाइज एरिया हो, एक जहाँ पे अच्छी वेंटिलेशन हो, जहाँ पे लाइटिंग कंडीशन बहुत अच्छी हो, हमें वो देखना है। Factory में एरिया, ऐसा कोई भी एरिया नहीं होना चाहिए जहाँ पे धुआं हो या बहुत शोर हो या बहुत ऊंचाई हो। तो ऐसी जगह है, मतलब इसका जो लॉजिक ये है कि जो फीडिंग मदर रहेंगी उनको इस जगह पे आना जाना होगा, तो उनको कोई परेशानी ना हो, और जो बच्चे यहाँ पे रहेंगे उनको भी किसी प्रकार की कोई समस्या ना हो। तो इसलिए नीट एंड क्लीन, साफ सुथरा एरिया होना चाहिए जहाँ पे, ये पहली रिक्वायरमेंट है। दूसरा ये कि इसको जो मेंटेन करने के लिए एक डेजिग्नेटेड पर्सन होना चाहिए, प्रेफरेबली मतलब होना चाहिए एक फीमेल, एक आया, जो आया की क्वालिफिकेशन रखती हो, वो एक क्वालिफाइड लेडी होनी चाहिए। दूसरी रिक्वायरमेंट है ये। तीसरी रिक्वायरमेंट ये है कि जो एरिया है उसकी जो हाइट है वो कम से कम 12 फीट होनी चाहिए। तो जो भी एरिया होगा, जो रूम होगा या फिर कोई बड़ा एरिया होगा, उसकी हाइट प्रॉपर होनी चाहिए, मिनिमम टू मिनिमम 12, ताकि वो पूरा वेंटिलेशन उसमें बना रहे। चौथी जो रिक्वायरमेंट है वो ये कि रूम इतना बड़ा होना चाहिए कि कम से कम 20 स्क्वायर फीट पर चाइल्ड उसमें स्पेस उनको मिलना चाहिए। तो यदि एक बच्चा है तो 20 स्क्वायर फीट मिनिमम हो, 10 बच्चे हो तो कम से कम 200 स्क्वायर फीट उसमें एरिया होना चाहिए। तो आपको ये कैलकुलेट करना है कि आपको कितना बड़ा Creche चाहिए पर चाइल्ड के रिक्वायरमेंट जो होगी वो मिनिमम 20 स्क्वायर फीट पर चाइल्ड होगी। तो ये हो गई हमारी चौथी रिक्वायरमेंट। पांचवी जो बहुत ही अहम रिक्वायरमेंट वो ये है कि क्योंकि वहाँ पे छोटे बच्चे रहेंगे तो उनके लिए पूरा आ, उनके इंटरटेनमेंट का, उनके आ, जो उनके जो खिलौने हो गए, फर्नीचर हो गया, या फिर जो उनकी चारपाई हो गई, या फिर उनके जो सोफे हो गए, या नीचे मैट हो गया, तो ये सब चीज़ें, उनका झूलना हो गया, बच्चे का झूला जो होता है वो, तो ये सब उसमें प्रॉपरली एक एक छः महीने के बच्चे के लिए, एक साल के बच्चे के लिए, डेढ़ साल के बच्चे के लिए जो कुछ खिलौना चाहिए वो सब उसमें होने चाहिए। पांचवी रिक्वायरमेंट थी ये। छठी रिक्वायरमेंट है वॉशरूम की, मतलब टॉयलेट। तो टॉयलेट उसके आसपास ही होना चाहिए। अगर टॉयलेट कंबाइन है रूम के साथ में तो बहुत अच्छा है, बट टॉयलेट उसके साथ नहीं है तो बट आसपास होना चाहिए। उसके साथ में उसमें पूरी सैनिटरी कंडीशन होनी चाहिए टॉयलेट की। टॉयलेट के साथ में आपको बच्चे के लिए डायपर, नैपकिन्स, ये सब भी उसमें आपको देखभाल करनी है। वहाँ पे शैम्पू, वहाँ पे साबुन, ये सब चीज़ें आपको इंश्योर करनी है टॉयलेट के साथ में भी। तो टॉयलेट की भी पूरी रिक्वायरमेंट आपके पास होनी चाहिए। सातवीं जो मेन रिक्वायरमेंट ये है कि जो Creche रहेगा उसमें जो बच्चे की माँ है उनको भी आना जाना होगा और एज पर Factory Act जो उसकी माँ है उसको पंद्रह पंद्रह मिनट के दो ब्रेक कम से कम देने होंगे कंपनी को, तो माँ आ जा सके बच्चे को दूध पिलाने के लिए। पंद्रह पंद्रह मिनट के दो ब्रेक हो गए। इसके अलावा कुछ ब्रेक टी टाइम पे भी मिलते हैं, कुछ लंच ब्रेक भी होते हैं। तो लगभग औसतन हर दो घंटे में माँ वहाँ पे आए जाएँगी। तो बहुत दूर पर ना हो factory से, कुछ नज़दीक होना चाहिए जहाँ पे महिलाएँ काम कर रही है। सौ, दो सौ, चार सौ मीटर की दूरी तक काफ़ी है, इससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए। आठवां ये है कि बहुत सारे बच्चे होंगे वो दो साल से बड़े भी होंगे, जो अब झूला नहीं झूलेंगे, खिलौने से नहीं खेलेंगे, थोड़े बड़े हो जाएँगे, तो उनके खेल कूद के लिए छोटे झूले, बाहर खुला मैदान, पार्क, छायादार, हवादार, ये एरिया भी होना चाहिए। नौवा ये कम से कम हाफ लीटर प्योर मिल्क जो माँ जिनके बच्चे यहाँ पे Creche में जिनको एडमिशन दिया हुआ है, ताकि माँ की सेहत का भी ध्यान रहे, तो इसलिए factory का जो ये रूल है Factory Act का कि उनके लिए कम से कम आधे लीटर दूध का भी प्रबंध किया जाए। दसवीं रिक्वायरमेंट ये है कि जो दो साल से बड़े बच्चे हैं उनके लिए रिफ्रेशमेंट, उनके खाने का, उनके लिए दूध, तो जो भी दो साल के बच्चे जैसे खिचड़ी, दलिया, ये सब बनाने का प्रबंध होना चाहिए। वहाँ पे रेफ्रिजरेटर होना चाहिए, वहाँ पे ओवन होना चाहिए, ये तो सारी चीज़ें वहाँ पे होंगी, तो उनके लिए भी मील प्रिपेयर कर सकते हैं। तो दो साल के बच्चे ज़्यादा का बच्चा एक अच्छा भोजन लेता है, उनको भी बैलेंस डाइट की ज़रूरत रहेगी, तो उसके लिए पूरी रिफ्रेशमेंट, उसके लिए फ्रूट, उसके लिए मिल्क, वो सब चीज़ें आपको अरेंज करनी होगी। ग्यारहवीं और मोस्ट इम्पोर्टेंट, यूनिफॉर्म ऑफ आया, जो जो वहाँ के अटेंडेंट होंगी उनके लिए प्रॉपर यूनिफॉर्म का अरेंजमेंट होना चाहिए। यूनिफॉर्म कोई भी हो सकती है, but uniform neat and clean daily change होनी चाहिए और उसको वहाँ पे साफ़ करने का भी पूरा अरेंजमेंट हो होना चाहिए, क्योंकि छोटे बच्चे को उन्होंने देख रेख करनी है तो इसमें उनके कपड़े गंदे भी हो सकते हैं, तो एक से ज़्यादा यूनिफॉर्म का भी वहाँ पे प्रोविज़न कर सकते हैं। तो दोस्तों ये थी Creche की पूरी कंप्लायंस, पूरी रिक्वायरमेंट। आपको हमारी वीडियो कैसे लगी कमेंट बॉक्स में जाकर जरूर बताएँ। यदि आपकी कोई क्वेरीज है Factory Act के बारे में या फिर किसी और भी लेबर लॉ या रिक्वायरमेंट के लिए, तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं। Thank you very much.